अगर मालवा में मध्र प्रदेश शासन के निर्देश अनुसास वास्तादिकारी डॉक्रार एसस समालवे के मारग दर्शन में एन आर्सी प्रसिक्षण केंद्र में जिले के समस्त स्के एचों को कुष्ठ नियंत्रोयन कारिकरम को गती प्रदान करने के लिए एक दिपसी है प्रसिक्षण डिया गया निर्देशित किया गया कि समस्त स्याचों अपने अपने ग्रामों के एए एन एम और अधिनस्त आश्या कारिकरताओं के माध्यम से कुष्ठ नियंत्रण में प्रगती लाएं तो वहीं कुष्ठ अधिकारी आर्सी इर्वा ने कुष्ठ रोग के लक्षण बताते हुए कहा कि कुष्ठ रोग के लक्षण त्वचा के रंग में किसी प्रकार का बदलाव होना जैसे त्वचा पर पीला गुलाबी लाल धबा होना त्वचा पर गाठे कानू के किनारे और चहरे पर गठाने और बाल जढ़ना ये कुष्ठ रोग हो सकता है उन्होंने बताया कि दुनिया के साथ प्रतीशत कुष्ठ रोगी भारत में निकलते हैं और शासन की द्वारा दी जाने वाली निशुल्क एंट डीटी की खुराक खाने से 90 प्रतीशत रोगी के शरीर में बैक्टीरिया मर जाते हैं और वो रोग मुक्त हो जाता है जिलाव演 के एक कई सेंटर में एक दिसी कुष्ठ नियंतर कारेकरम के अंदरगत्र प्यम की अत्यंत कमी होने के कारण यहां पर रीप्त है इसलिए और जो जिले में नए चिनिक मरीजों को खोजना है उनका आज प्राशिक्षन जाएगा और प्राशिक्षन देने के लिए राप जी इस्तर से समन्वाइक लेप्रा सोसाइटी भोपाल से हमारे स्री सतीजी चोधरी आज आगर मालवा में आकर पुष्ट के रूगयों को किस परकार से खोच करना है या परकार से किस परकार से कु सुछ रोगयों की पहचान करनी हैि ये सारी चीजें आज हमारे स्टव को सिखाएंगे और सिखाने के परश्याद हमारे कुष्ट नियंद्रन कारिक्रम की गति विद्य में और व्रद्धी होगी